NIT 2022 का रिजल्ट आ चुका है और आप तक आपको आपकी मार्क्स और रेंक भी मालूम हो चुकी होगी अब आपको लग रहा होगा कि मुझे मेरे मार्क्स पर या रेंक पर कोलेज मिलेगा या नहीं तो इसलिए आज मैं आपके लिए यह वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि लास्ट यार निट 2021 में फर्स राउंड सेकंड राउंड थर्ड और इस्ट्रे राउंड में क्या फाइनल कटो रहा था जिसे से आपको अंदाजा हो जाएगा कि मुझे मेरे मार्क्स पर कोलेज अलोट होगा या नहीं हेलो एवरिवन दिस अमन बीमेश स्टुडेंट अट गौर्णमें अईरवधा कोलेज जबलपुर तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि लास्ट यार गौर्णमेंट अईरवधा कोलेज की क्या फाइनल कटो रही थी तो गाईस वीडियो में आगे को जोइन कर ले आपको लिंक डिस्क्रिप्टन बोक्स में दिया गया है और जो भी इस्टुडेंट को डिटेल में आयूस एन वेटनरी कांसलिंग से रिलेटेड गाइडेंस चाहिए तो आप हमारे कांसलिंग एक्सपर्ट से भी बात कर सकते हैं और साथ ही आप हमारा कांस 544 रेंग कर हईथी 5784 ओविची केटेघरी 542 रेंग कर हईथी 51,660 AWS केटेघरी 539 रेंग कर हाईथी 53,802 एस्टी केकरी के हम बात करते हैं 422 रेंग कर हाहिथी 65,869 ST category 402 rank रही थी 1,89,572 Second round की बात करते हैं General category 539 rank रही थी 53,805 ABC category की हम बात करते हैं 531 rank रही थी 59,944 EWS category की बात करते हैं 536 rank रही थी 55,810 SC category की हम बात करते हैं 481 rank रही थी 1,66,044 ST category की हम बात करते हैं Marks Rahata 408 rank रही थी 1,81,946 Third round की बात करते हैं General category 531 rank रही थी 59,928 ABC category 528 rank रही थी 61,639 EWS category की हम बात करते हैं Marks Rahata 529 rank रही थी 61,432 ST category की हम बात करते हैं 412 rank रही थी 1,77,061 ST category की बात करते हैं 401 rank रहाता 1,90,480 अब नाओ बात करते हैं इस्ट्रे राउंड की So UR category 510 rank रही थी 75,807 ABC category की हम बात करते हैं 508 rank रही थी 77,813 EWS category की हम बात करते हैं 507 rank रही थी 78,740 ST category की बात करते हैं Marks Rahata 381 rank रही थी 2,17,420 ST category 310 rank रही थी 3,28,401 अब हम बात करते हैं Special Stray Round Special category की बात करते हैं 486 rank रही थी 96,895 OBC category 441 rank रही थी 1,43,130 EWS category marks रहाता 477 rank रहाता 1,5875 ST category की बात करते हैं Marks Rahata 356 rank रही थी 2,54,009 ST category की हम बात करते हैं Marks Rahata 239 rank रहाता 4,64,869 तो यह हमने बात कर ली last year NIT 2021 में Government Ayurveda Colleges का क्या final का top रहा था अब हम बात करते हैं कि last year NIT 2021 में Government Ayurveda Colleges का क्या final cut of रहा था तो फर्स राउंड की हम बात करते हैं General category 533 rank रही थी 58,247 और BC category की बात करते हैं 530 rank रही थी 60,676 EWS category 529 rank रही थी 61,363 ST category की हम बात करते हैं 417 rank रहा था 1,70,583 ST category 396 rank रही थी 1,97,123 up now second round UR category 534 rank रहा था 57,904 OBC category 530 rank रही 60,759 EWS category 529 rank रही 61,363 ST category 416 rank रही 1,72,564 ST category 402 rank रहा था 1,89,572 3rd round की बात करते हैं UR category 527 rank रही थी 62,433 OBC category 525 rank रही थी 64,587 EWS category 526 rank रही थी 63,428 ST category 412 rank रहा था 1,77,905 ST category 391 rank रही थी 2,46,92 up now straight round UR category 510 rank रही 75,912 OBC category Max रहा था 510 rank रही 76,058 EWS category 507 rank रही थी 78,853 ST category 381 rank रही थी 2,17,523 ST category 310 rank रही थी 3,26,575 अब now special history round UR category के हम बात करते हैं special history round में UR category के लिए कोई भी seat vacant रही थी OBC category 478 rank रही थी 1,4465 EWS category 433 rank रहा था 1,51,969 ST category 341 rank रही थी 2,76,060 ST category के हम बात करते हैं तो special history round में ST category के लिए कोई भी seat vacant रही थी So guys आज की वीडियो में हमने देखा कि Last year government आयरवेदा and government added college का First, Second, Third and history round में क्या final cut-off रहा था अब now next further आने वाली वीडियो में आपको में बताऊंगा Last year government VHMS and government added VHMS colleges का क्या final cut-off रहा था तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए वीडियो को like करें ज्यादा ज्यादा लगों को share करें और चैनल को subscribe करें So enjoy your day, be happy, thank you, thank you so much